वाट्सप गाइज, I hope you are doing well, I am weird, welcome to study lover, आज है 11 अगस्त, 11 अगस्त के बेस्ट करेंड़ फिर के कुश्चन आप लोग के सामने आने वाले हैं, कुश्चन के खतम होने के बाद में वीडियो के end में आप लोगों से एक कुश्चन पुछ जाएगा, उसका आप लोगों खुद देना है, और जो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों से कुश्चन पुछ दा, उसका आनसर भी आप लोगोंगों मिलना है, वीडियो के end में आप लोगोंको अपना स्कोर भी बताना है कि आप लोगो को कितना स्कोर आप लोगो नहीं आपर गेन किया, इस तरीके से वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा हुआ से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और देखे चीज अगर पसंद आती है तो लाइक जुरूर के कीजे और सेर भी कर दे कीजे अगर आप लोग को लगता है फायदा पहुचा रही है नहीं पसंद आती है तो डिसलाइक कर का इसके ओपर decision भी आने वाला है कि क्या ये हमारे समीधान को किसी भी तरीके से हनन कर रहा है क्या ये हमारे समीधान की basic structure के हिसाब से नहीं है वो तमाम बाते हैं आपर Supreme Court अभी इसको review करेगा तो इसलिए कई बार ये न्यूज में आ चुका है बोला जाता है इसको हटा दी बार वाले लोग बोलते हैं इसको अटा दीजिए जमूर कास्मीर वाले लोग बोलते हैं नहीं अटाना है अंदर जमूर कास्मीर वाले लोग कई सारे लोग भी बोलते हैं कि इसको अटा दीजिए तो क्या है ये provision तो इसी के बार में हापर ये question है आप लोग के सामने बोला पर प्रिजिडेंट के ओडर के द्वारा इंसर्ट किया गया था ना कि कोई amendment करके article 368 के तहित इंसर्ट किया गया था ठीक है तो यह बात याद रखनी है तो first statement यहाँ पर आप लोग के सामने है यह यह हो गई गलत second statement बोले जारी है कि article 35 जम्मु कस्मीर की legislature डिसाइड कर सकती है कि कौन यहाँ पर permanent resident है और किसको यहाँ पर special right और प्रिविलेज कंफर्म करने है यानि कि कौन यहाँ पर जम्मु कस्मीर के अंडर आर्टिकल 35 यहां पर बात कर गी है मतलब अगर कोई भी एक्ट यहां पर बनाते हैं तो सम्विधान हमारे Constitution जो इंडियन Constitution है उसके तहत उसके यहां पर चैलेंज नहीं किया जाएगा यह निकि यह है एक special provision देने वाला आर्टिकल यहां पर तो इसी के बारे में यह बात बोली जा रही है यह बिल्कुल सही है special provision दे जाता है और यहां पर यह नहीं मना जाएगा कि यहां पर Constitution का violation कर रहा है हमारे समझना चाहते है तो वीडियो का लिंक आप लोग को नीचे मिल जाएगा description box में जाकर complete वीडियो आप लोग देखते है क्या 35 ए क्या provision है आपर क्या-क्या impact पड़ेगा इसको अटाने से कौन इसको अटाने के लिए बोला है कौन ही बोल रहा है तो तमाम बाते आप लोग है आपर देखने को मिलेगी तो आप लोग वीडियो जाकर देख सकते हैं question number second देखते हैं बात की जा लिए कि subject जो है जो flood management यानि कि बार्ड को manage करने वाला जो subject है जिसकी वेसे erosion भी देखने को मिलता है और आस-पास वाले एरे में और कई सारी problem देखने को मिलती है तो यह किस government के अंडर में आते हैं center government, state government या फिर जो security flood वाला जो अलग department होता है वो या फिर urban local government देखे होता क्या है आप लोगों ने अभी देखा होगा news में भी सुन रहे होंगे Kerala government नहीं हाँ पर अभी लगभाग 21-22 जो dam है वाँ पर उनको क्या क्या है उनका थोड़ा वो उनके से खोल दिया गया है वाँ पर यानि के नीचे वाले एरया में पानी बहुत तेजी से बहरा है क्योंकि यह लग रहा था कि जो बाढ़ है इतनी तेज आने वाली है वाँ पर जो बांध हो तूट जाएंगे मतला पानी बहुत जादा बांध में बढ़ गया था इसलिए उनको तो यह सारा decision जो भी होता है flood management करने का particular area में होने वाला है वहाँ पर state government decide करती है central government अगर कहाँ बहुत ज़्यादा है कोई problem बहुत ज़्यादा हो जाती है तो central government उसको support करती है ताकि उस situation को control किया जा सके वहना सारा जो देख रहे किया जाता है सब कुछ यहाँ पर वह state government करक सी statement चाहिए और यहाँ पर यह बात की जा रही है fall army warm के बारे में तो F.A.W. इसको बोला जा रहा है आप लोग इसकी थोड़ा सा इसका चहरा वगएरा थोड़ा आप लोग यह इसका design वगएरा देख सकते हैं कुछ ऐसा देखने को मिलेगा छोटा सा यह कीड़ा आप लोग अमेरिका से लेटिड है ना कि अफरीका से लेटिड है तो F.A.W. इस तरीके से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि काफी खतरनाक हैं आपर किसी भी पेड़ पोदो कर नहीं छोड़ता है जो भी मिल जाए उसी के लिए यह सही है कि हाँ सही है अपना काम चल रहा है और क से बिल्कुल सही है यह उससे बचाने का काम करती है अगर Ariya का और की परकोप जो है वो थोड़ा कम हो जाता है तो आप लोग के माइंड में यह आ रहा है कि इसको अभी डिसकस क्यों किया जा रहा है अखिर हमारे हैंपर डिसकस झिए किया जा रहा है इसको क्योंकि Georgia के महीन में इसका बहुत बड़ा प्रकॉप देखने को मिला और यहां पर जो हमारी कंट्री में इंडियन काउंसिल फॉर एग्रिकल्चर रिसर्च है उसके दिवारे हां पर वोन भी किया गया अलारम किया अरण गया करनाटका के लिए आपर कि यहां पर यह काफी लार्ज स्केल पर पाय जाने वाला सबसे ज्यादा डैम, बांद सबसे ज्यादा किस state में पाए जाते हैं तो यहाँ पर यह आप लोग नजरायगा महाराष्ट में महारा exceptionally सबसे ज्यादा आप लोग LED परदेश में और यूझरामें टेकिंगें तो इतने बांध हैं आप तो आप लोगों से question माली जी ये पूछा जा सकता है तीन state के नाम दे देंगे और बोलेंगे उपर से नीचे तक घटते हुए करम में लगाए कि कौन से state में सबसे ज़्यादा बांध पाय जाते हैं तो इस तरह question आप लोगों से UPSC में पूछा जा सकता है आगे बढ़ते है Question number 5 यह मैं आप लोगों पढ़ा चुक हूँ इसके बारे में आप लोगों ने सुना भी होगा यहाँ पर बात की जारी है Uniesco के द्वारा अभी इंडिया का Biosphere Reserve लिस्ट में डाला गया है World Network of Biosphere Reserve Uniesco के द्वारा तो यहाँ पर 30 सेसन अभी आप लोगो देखने को मिला जहाँ पर यह काउंसिल का जहाँ पर यहाँ पर डाला गया है इस लिस्ट में तो यह क्या है यहाँ यह हमारी कंट्री का कंचन जोगा यह कंचन जोगा Biosphere Reserve जो की आपर इस लिस्ट में डाला गया है तो इसलिए आप लोग इसके बारे में याद रखते हैं क्योंकि इंडिया का डाला गया है आपर तो इसलिए पूछा जा सकता है और कहाँ पर देखने को मिली यह गटना यह आप लोग को देखने को मिली इंडोनेशा में यह हाँ पर देखे आप लोग यह होगे यहाँ पर इंडोनेशा तो इंडोनेशा में हाँ पर इसकी काउंसिल की मिटिंग हुई जहाँ पर यह स्टेप उठाया गया कि हाँ इंडिया का जो है यह भायस पर इसको इस लिस्ट में डाला जाना है और लेडी इंडिया के हाँ पर कई सारे बाइस फे रिजर्व नजर आएंगे यह 11 था ठीक है तो पहला नहीं था यह 11 था आप लेडी कई सारे हाँ पर लेड़ी डाले जा चुके हैं तो इसलिए आप लोग कोई आप लोगों से statement देकर हैं आप पूशन लगे कि यह first bias पर रिजर्व है जो कि UNESCO के द्वारा declare किया गया है इसके अलावा कुछ भी ऐसा statement आप लोगों से बनाएं तो आप लोग देख सकते हैं जाका अब question के हैं आप लोगे लिए question यह है कि जो एक तो मैंने बता दिया है आप अब बचे विए जो 10 हैं उनको एक बार जाकर आप लोग लिस्ट को एक बार नजर में को निकाल लीजेगा खासकर last का कौन सा था जो इससे पहले भी डाला गया था ऐसे भी question पुछे जा सकते हैं कि हैं यहाँ पर तो इनकी बात की जा रही है repatriation की यानि के फिर से यहाँ पर उस state में भेजना जिसमें पहले रहा करते थे ठीक है तो पहले यह रहा करते थे मिजोरम में तो कौन से state में से repatriation start के जाएगा 14 अगस्ट 2018 से यह question आप लोग के सामने तो यहाँ पर इस state है तिरपुरा तिरपुरा से यहाँ से वापसी इनको भेजा जाएगा जो कि यहाँ से पहले plan कर चुके थे कई सारे region की बेसे आपर और इसलिए यहाँ पर इनको फिर से उसी area में भेजा जाएगा त कौन से state से किस state में आपर इनको फिर से repatriate किया जाएगा तो यह question भी आप लोगों से पूछा जा सकता है तो important है थोड़ा सा हलका सा idea आप लोगो रखना चाहिए question number 7 बात की जारी है national national dam safety authority के बारे में ndSA के बारे में तो यह क्या होगा जो हमारे country में बांध यहाँ है उनको यहाँ पर safe करने का है यहाँ पर इसके तैयत काम किया जाएगा जो की dam safety will 2018 यहाँ पर अभी आया तो इसी के बारे में जिक्र किया जा रहा है examine करेगी क्या क्या major causes हैं जिसकी वैसे जो dam में कई बार fail हो जाते हैं जी यहाँ बिल्कुल सही बात बोलीगी है यहाँ पर यहाँ पर जो इसकी performance देखने को मिलेगी यहाँ पर state dam safety organization जहाँ पर की dam जो extend किये जाते है two or more state में तो देखने को मिलेगा कि किस तरीके से particular area एक एक territory से दूसरी territory में जो dam यहाँ पर रहते हैं उनको किस तरीक से आपर किस तरीक से perform कर रहे हैं माली जे क्या होता है कि देखे कई बार दो state के भी लड़ाई रहती है एक particular dam को लेगा तो हाँ पर फिर problem यह निकल के आती है कैसे उसको control करना है तो जहाँ पर जो dam है जो band है वो ए सामने वाले की इससे में आता है तो कोई लड़ाई नहीं देखने को मिले इसलिए तो दोनोई statement यहाँ पर सही है जी किस तरीक से बांध को यहाँ पर सही तरीक से रखा जा सकता है पूरा focus उसके उपर रहेगा यह question आप लोगों है अपर mix नजर आएगा थोड़ा history का question है औ तो यहां पर बात की जारीए कि 14 जुलाई 1942 में Congress Working Committee के दोरा वर्धा यहां पर एक तरीक से decide किया गया था कि यहां पर जो British rule कर रहे थे हमारी country के उपर किस तरीक से उनके यहां पर भगाया जा सकता है तो यह वर्धा में हुई थी एक committee यहां पर यहां पर डिसाइड किया था क्या यह बात सही बोली गई यह जी हां यहां यह बात सही बोली गई है 1942 में यहां पर यह meeting हुई थी और जिसमें बोला गया था कि हम लोगो complete independent चाहिए British India मतलब जो British government हमारे पर rule कर रही थी यह अपसे पहले जो थे हम लोग यहां पर dominant status मांगा करते थे मतलब मतलब यह था कि हमारे उपर जो है यहां पर एक तरीक से नहीं dominant है कि है मतलब एक तरीक से आप लोग जो जो internal matter है मतलब जो जो internal matter है उतो हमको दे दीजिए और जैसे communication defense वगरा या foreign affair वो आप लोग रख लीजे ऐसा status मांगते थे पर लेकिन 1942 में आगे हाँ पर बोला भया complete independent चाहिए dominant status नहीं चाहिए यह statement से ही है second statement में बोला गया 8 August 1942 को महात्मा गांधीजी ने do or die के लिए बोला गया और यहां पर quit India moment के लिए जो speech यहां पर आई वो आई यहां पर Bombay में यह याद रखेगा कई बार पूछ ले जाते हैं आपर यह गवालिया tank यहां से start किया गया गवाल यह tank मेदान से कि हां हम लोग के start करना है do or die करके आपर करो या मरो वाला नारा भी ही से ही दिया गया तो दोनों ही statement यहां पर सही है ठीक है तो answer यहां आप लोग के सामने c हो गया next question है आपर इटली की एक company है आप लोग के सामने जिसका नाम है बैनिली ठीक है तो यहां पर अच्छी कासी bike बनाती है अभी किस state government के सामने साथ में इसने आपर manufacturing facility establish करने की बात किया मतलब कौन से state में प्लांट लगाने की बात किया है यह bike हमारी country में तो यह तेलंगाना government के साथ में और एडिया है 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 हैदराबाद हैदराबाद में तेलंगाना government के साथ में इन्होंने set कि है कि हम लोग यहां पर manufacture करेंगे plant ठीक है ना तो operational जो हो गए है आपर यह October तुधाएं डेटीन से बोला गिया है तो इसी के लिए सारी चीज़ें हापर की जाएगी यह company यहां पर किसके अंडर framework के तहथ यहां पर यह exercise आप लोग को देखने को मिलती है तो यह है question जिसका आप लोग को answer देना है यह question मैंने आप लोगों से last video में पूछा गया था कि किसको appoint किया गया है यहाँ पर head of the mission and chief military observer for UN military observer group India and Pakistan तो इंडिया और पाकिस्तान के border पर जो कास्मीर वाले मुद्दे को लेकर यहाँ पर लड़ाई रहती है उसको observe करने के लिए अभी किसको appoint किया गया है यह एक UN की organization है जो कि यहाँ पर देख रहे करती है observe करती है कि क्या दोनों क है और पाकिस्तान के बीच में जो कास्मीर को लेकर मुद्दा चल रहा है उसी को देखकर यहाँ पर यह स्टेटमेंट में यहाँ पर इस्टेटमेंट के जाता है क्योंकि वह international level पर पहुंचा दिया गया था मुद्दा ठीक है तो यह देखने को मिलेगा यह उरगवे की आर इन्होंने लोगों को बुला है कोपरेट करने के लिए मतलब इस नहीं आप यह भी बोला था इनीशल स्टेज में कि आप लोगों सब्सक्राइब करना चाहिए बिटिस गवर्मेंट के द्वारा लगाई गई थी और इन्हीं के द्वारा रिखा गएते हैं आप दा आर्टि लगोगे से दाबो नाम पर लोगों से पूछा सकते हैं किसके द्वारा लिखी गई है इसके दौरा बोला गया था कि इनीशेल स्टेज में कॉरप्रेट करना है वत अइसे आंक्रेजों को वारे में अंग्रेजियों को तो किसी को embark मंदबस होगा यह सारी दिट्स के बारे में आप लोगो डेटेल में पढ़ाया गया पोलेटी वाले लेक्षर आप लोग जाकर देखते हैं लिंक आप लोगो वुदियो तो यह नोन-constitutional, नोन-statutory body है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो यहाँ पर बाकी कई गलत पूचा गया, तो गलत तो पहले बाली ही हो गया, ठीक है, बोला जा रहा है कि जो स्टाफ एजेंसी का यह प्राइमिस्टर के अंडर में रहता है, जी हाँ बिल्कुल सही है, कि इसके साथ में कोई भी अटैच ओफिस नहीं है और यहाँ पर कोई भी subordinate ओफिस नहीं है, यह बिल्कुल सही है, यह अपने आप में एक ओफिस है, उपर नीचे इसके कोई ओफिस नहीं है, जिसको इहाँ पर ओफिस का दर्जाद दिया गया है, ठीक है? तो यहाँ पर ऐ ये ये रिन